Hello friends, welcome to MeghaakiRasoi। आज हम बनाएंगे Beetroot और Paneer का paratha। Beetroot और Paneer का paratha बनाने के लिए हमें चाहिए एक Beetroot, जिसे मैंने अच्छे से धो के कट करके एक जार में डाल दिया है। उसमें मैंने दो हरी मिर्ची डाली है, थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से हम ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड करने के बाद एक बाउल में मैं दो कप गेहूं का आटा लूँगी। गेहूं का आटा के बाद अब इसमें हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून नमक और थोड़ी सी अजवाइन। अजवाइन को डालने के बाद अब इसमें हमने जो प्यूरी बनाई थी Beetroot की, वो इसमें डाल देना है। Beetroot की प्यूरी डालने के बाद इसे अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के एक अच्छा सॉफ्ट dough रेडी कर लीजिए। Dough रेडी करने के बाद अब हम Paneer की stuffing बनाएंगे। Paneer की stuffing बनाने के लिए मैंने ढाई सौ ग्राम Paneer लिया है, जिसे मैंने अच्छे से मैश कर दिया है। उसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डाला है, थोड़ा सा हरा धनिया डालना है कट करके, और इसमें हम डालेंगे half tablespoon chilli flakes, half tablespoon नमक और हाफ टेबलस्पून जीरा पाउडर और हाफ टेबलस्पून धनिया पाउडर। आप चाहो अपने मनचाहा मसाला भी इसमें डाल सकते हो। दो हरी मिर्ची कटी हुई इसमें डालना है और सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद Beetroot के आटे में से एक dough को हम तोड़, एक पेड़े को तोड़ के ले लेंगे। उस पर थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल करेंगे। आटा स्प्रिंकल करने के बाद उसे अच्छे से बेल लेना है। जैसे हम रोटी को बेलते हैं बस उसी तरीके से इसे अच्छे से आप पहले बेल लीजिए। बेलने के बाद इसमें हम सेंटर में Paneer की stuffing डालेंगे। थोड़ी एक टेबलस्पून ही stuffing डालिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। उसके बाद हम चारों साइड से इसे फोल्ड करके एक स्क्वायर का शेप दे देंगे। जिस तरीके से मैं आपको फोल्ड करते हुए दिखा रही हूँ बस वैसे ही आपको इसे फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद अब इसे बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से बेलना है, ज़्यादा प्रेशर मत डालिएगा, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इसे बेलना है। अगर आप ज़्यादा प्रेशर डालोगे तो Paneer जो है वो बाहर निकलने लगेगा। बेलने के बाद तवे को अच्छे से गर्म करके पराठे को, हमने जो Beetroot और Paneer का stuffing का जो paratha बनाया उसे तवे पे डाल दीजिए। दोनों तरफ से अच्छे से सेक के, और दोनों तरफ ऑयल चाहो तो आप ऑयल डाल सकते हो, या तो आप इस पर घी भी लगा सकते हो, या तो बटर, वो आपकी चॉइस है। मैंने इस पर थोड़ा सा ऑयल लगाया है, दोनों साइड ऑयल लगा के दोनों तरफ से उलट पुलट कर इसे मैं सेक लूँगी। अच्छे से इसे सेक लेना है। सेक लेने के बाद अब जो हमारा Beetroot का paratha है वो बिल्कुल रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो please like and subscribe my channel. ये Beetroot का paratha आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हो, नाश्ते में भी खा सकते हो, आपका जब मन चाहे तब लंच डिनर कभी भी इसे बना सकते हो। ये काफ़ी हेल्दी है, टेस्टी है और Beetroot का एक यूज़ करने का तरीका भी काफ़ी अच्छा है। Thank you so much for watching.